Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि letrozole का क्या यूज़ होता है, letrozole ड्रग डॉक्टर के द्वारा आपको क्यों प्रेस्क्राइब की जाती है, मेन वर्क क्या होता है letrozole का। तो जब आप इनफर्टिलिटी फेस कर रहे होते हैं और इनफर्टिलिटी के treatment के लिए आप जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपको letrozole ड्रग ही प्रेस्क्राइब करते हैं, क्योंकि letrozole का जो वर्क होता है वो एग के डेवलपमेंट में यूज़ होता है। प्रत्येक महीने जब महिला की ओवरी में बहुत सारे फॉलिकल्स बनते हैं तो उनमें से एक फॉलिकल्स मैच्योर होता है, जिसे मैच्योर्ड एग भी कहते हैं, और यही मैच्योर्ड एग ही रिलीज़ होता है। इस मैच्योर्ड एग के रिलीजिंग की प्रोसेस को ovulation कहा जाता है, इसे फर्टाइल टाइम भी कहते हैं। जब एग रिलीज़ होने के बाद फैलोपियन ट्यूब में ये स्पर्म का वेट करता है। अगर पुरुष के शुक्राणु एग से मिल जाते हैं तो एग फर्टिलाइज होकर बच्चेदानी की दीवार में जाकर के चिपक जाता है और इम्प्लांटेशन की प्रोसेस शुरू हो जाती है। लेकिन जब महिला की बॉडी में कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे हार्मोन्स इम्बैलेंस की प्रॉब्लम, PCOD, pcos की प्रॉब्लम, थायराइड की प्रॉब्लम्स, या उनके जो हार्मोन्स का लेवल है ये बहुत ज़्यादा कम होता है या बढ़ा हुआ होता है, तो ओवरी में बहुत सारे छोटे-छोटे फॉलिकल्स बनते हैं, उनमें से कोई भी एग मैच्योर नहीं होता है तो ovulation नहीं होता है। जब कोई भी एग मैच्योर नहीं होगा तो एग रैप्चर भी नहीं होता है। तो fertility treatment में डॉक्टर के द्वारा आपको जो न्यूट्रिशंस दिया जाता है उनके साथ letrozole भी प्रेस्क्राइब की जाती है, क्योंकि letrozole का जो मेन वर्क होता है वो आपकी ओवरीज को स्टिमुलेट करता है। Letrozole में जो ऐसे कंटेंट होते हैं वो आपकी ओवरीज को स्टिमुलेट करके एग के डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं। और letrozole तीन से चार पीरियड साइकिल तक आपको दिया जा सकता है और इसके साथ ही इसमें ovulation के जो प्रोसेस होती है वो स्टार्ट हो जाती है और डॉक्टर आपको सलाह देते हैं कि ovulation के तीन से चार दिन पहले तक रिलेशन बनाने की प्रक्रिया को स्टार्ट रखें, क्योंकि जो पुरुष के स्पर्म होते हैं वो महिला के यूट्रस में तीन से चार दिन तक सर्वाइव हो सकते हैं। Letrozole को एफडीआई के द्वारा भी अप्रूव्ड किया गया है, क्योंकि 2001 से ये fertility treatment के लिए डॉक्टर के द्वारा सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला ड्रग है। इसके साथ इसमें क्लोमिफेन सिट्रेट भी यूज़ किया जाता है, लेकिन क्लोमिफेन सिट्रेट में कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखे गए हैं, इसलिए जो ज़्यादातर letrozole यूज़ किया जाता है, letrozole के बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट सामने आते हैं, क्योंकि इसमें जो सबसे इफ़ेक्टिव इसका जो परिणाम होता है वो यही निकल के आता है कि जिन महिलाओं में एग नहीं बन रहे होते हैं उनका रीज़न चाहे जो भी हो, हार्मोन्स इम्बैलेंस का हो या उनका PCOD, pcos का हो या किसी भी रीज़न से एज फैक्टर हो, अगर कोई भी कारण से उनके एग नहीं बन पा रहे होते हैं तो जो आपकी ओवरीज से हर महीने एग बनते हैं, letrozole जा करके जो ड्रग होता है सीधे आपकी ओवरीज में ही फंक्शंस करना शुरू हो जाता है। तो आप तीन से चार पीरियड साइकिल तक जब इसका यूज़ करते हैं तो आपको डेफिनेटली कंसीव हो जाता है। कंसीव होने के बाद में भी डॉक्टर आपका कुछ treatment चलाते हैं, उसमें आपको कुछ हार्मोन्स की टैबलेट देते हैं जिसमें प्रोजेस्टेरोन आपको मेनली दिया जाता है कि प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स बहुत ज़रूरी होता है कंसीव करने के बाद अगर आप एक हेल्दी प्रेगनेंसी चाहते हैं। तो अगर आप कंसीव कर चुके हैं तो आपको डॉक्टर के संपर्क में बिल्कुल रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप डॉक्टर के संपर्क में नहीं रहते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। PCOD pcos के केस में ही ये letrozole क्यों दिया जाता है? क्योंकि PCOD pcos के केस में, हार्मोन्स इम्बैलेंस के केस में एग का प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं होता है और अगर आप बाय the way conceive कर भी जाते हैं तो मिसकैरेज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बने रहते हैं। तो आपकी जो कंसीव करने के बाद प्रेगनेंसी की प्रोसेस है वो सुचारू रूप से चलती रहे, इसके लिए एग का अच्छा होना बहुत ज़रूरी रहता है।
Letrozole टैबलेट का लेने का सही तरीका होता है कि एक स्ट्रिप में फाइव टैबलेट्स होती हैं और डॉक्टर के द्वारा आपको ये सलाह दी जाती है कि उस टैबलेट को आप पीरियड के सेकेंड या थर्ड डे से स्टार्ट करें, क्योंकि जब आपका पीरियड स्टार्ट होता है उसके दूसरे दिन से ही आपके फॉलिकल्स बनना शुरू हो जाते हैं, तो उन एग का डेवलपमेंट बहुत अच्छे से हो, इसलिए डॉक्टर आपको ये टैबलेट सेकेंड डे से लेने को बोलते हैं। कभी-कभी थर्ड डे से भी लेने बोल दे सकते हैं, तो आप सेकेंड या थर्ड डे से इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं। उन पांचों टैबलेट को कंटिन्यू आपको यूज़ करना होता है, जिससे जो कि आपके एग का डेवलपमेंट हो वो बेहतर तरीके से हो और आप फाइनली इसे कंसीव कर लें। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।